आज में क्या करने जा रहा हूं आज अपने प्लू बीस मेटीओर 350 में टॉप बॉक्स रैक फिट करने जा रहा हूं यहां लगेगा और यह कुछ इस तरह का है यहां पर फिट हो जाएगा यह मैंने कहा से लिया है कितने का पड़ा है वह सब मैं वीडियो के आखरी में बताऊ होगा और यह बहुत ही टॉप नॉच क्वालिटी का है एक बार में आपको पसंद आ जाएगा पाउडर पोटेट पेंट है इसमें और साथ ही मैं मेरे देख पा रहा हूंगे बैक्रेस्ट एक्स्टेंडर जो है इसमें लगा हुआ है लेकिन यह काफी चीप क्वालिटी का ह तो साथ में मैंने यह बैक्रेस्ट एक्स्टेंडर भी मंगाया है इसको भी फिट करूँगा तो वीडियो के साथ बने रही है इंजोटा सब प्रीफ कर दूँ इन चारो बोल्ट को खोलूँगा इस एक्स्टेंडर को यहां पे लगाऊंगा इसके साथ टॉप रेक का यह य कर दो कर ते कर दो कर दो कर दो तो कर दो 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 दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दोुग कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो तो आपने देखा अभी तक यह दोनों साइड वाला गाड जो है इसको मैंने फिट कर दिया है दोनों साइड से चार बोल्ड्स कोले और इनको सोकर के साथ सोकर के बोल्ड के साथ अब बारी आती है इसकी इसको फिर यहां पर फिट करेंगे तो वो वीडियो भी देखिए फास्ट परवर्ड में आएकर दूश MASK परवर्ड बार्ड में आएकर वो वीर्व कर दो कर दो तो जैसा देख रहे हैं काफी मसकत के बाद यह टॉप रेक कि टॉप बोक्स के लिए रैक जो था यह फिट हो गया है और बहुत इच्छी कॉलिटी का था नहीं से नहीं लग रहा है कि वह पुछ एक्स्ट्रा है चार बोल्ट भूआ अच्छी आच्छी कॉलिटी का स्टेनलेस स्टील है तो आज का वीडियो यह था और इसका link पर description box में देदूंगा यह मैंने Amazon से मंगाया था 3850 का था लेकिन price 2000 के आसपास और भी कई जगों पी मिलते हैं लेकिन इस quality का वो नहीं होते हैं तो आप इसको मंगाया अच्छा रहेगा और अगली वीडियो में मैं यह HJG का मीनी इंस्टाल करूँगा अपनी बाइक में और 360 इंडिकेटर बल्ब भी तरलाइफ हो यह अगर अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब मिलते हैं अगले वीडियो में किल देन बाइ